अब देखिए जरा इस पहले पूरे इलाके को देखिए किस तरीके से एक छोटा कस्बा इन लोगों ने बना के रखा हुआ है। ये जमीन बताया जा रहा है किसी जो है व्यक्ति की थी जो आसपास ही रहता था और उसने इस जमीन को किराए पे दिया था और उसके बाद यहाँ पे बसना जो है उन लोगों ने शुरू कर दिया था और झुग्गी झोपड़ियों के साथ साथ जो पक्के मकान हैं वो बना दिए थे। UP ATS और मथुरा पुलिस ने कार्रवाई करते हुए अलापुर इलाके से, जो कि मथुरा का इलाका है, वहां से तकरीबन 40 रोहिंग्यों को गिरफ्तार किया है। ये rohingya पिछले 25 से 30 साल से भारत में रह रहे थे, अलग अलग इलाकों में रह रहे थे और उसके बाद अब UP ATS और मथुरा पुलिस की ज्वाइंट कार्रवाई में इन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। यही वो इलाका है अलापुर जहां हम मौजूद हैं और कुछ इसी तरीके से झुग्गी झुपड़ी बस्ती बनाकर लोग जो है वो यहाँ पे रह रहे थे। ये सारे rohingya बांग्लादेश और म्यांमार से आए हुए हैं और यहीं पे अपना जो गुजर बसर है वो कर रहे थे, लेकिन पुलिस ने अब इसके ऊपर कार्रवाई की है और यहां से गिरफ्तार किया है। अब देखिए जरा इस पहले पूरे इलाके को देखिए किस तरीके से एक छोटा कस्बा इन लोगों ने बना के रखा हुआ है। यही नहीं, सिर्फ झुग्गी झोपड़ी ही आपको नहीं दिखाई देगा, इसके अलावा देखिए मैं एक और तस्वीर आपको दिखाता हूं। यहाँ पे बाकायदा पक्के मकान भी जो हैं वो बना दिए गए हैं, यानी कि जो पुराने लोग हैं यहाँ पे जो 15-16 साल से हैं उन्होंने अब पक्के मकान बनाने भी यहाँ पे शुरू कर दिए हैं। ये जमीन बताया जा रहा है किसी जो है व्यक्ति की थी जो आसपास ही रहता था और उसने इस जमीन को किराए पे दिया था और उसके बाद यहाँ पे बसना जो है उन लोगों ने शुरू कर दिया था और झुग्गी झोपड़ियों के साथ साथ जो पक्के मकान हैं वो बना दिए थे। शौचालय भी देखिए आपको नजर आएगा, कुछ इस तरीके से शौचालय भी बना दिए गए थे। पीने का पानी के लिए भी पीछे का जो हिस्सा है उसका इस्तेमाल किया जा रहा था। जो आसपास के लोग हैं वो यहाँ पे आके रहते थे और एक पूरे तरीके से आप समझिए कि इसको एक कस्बा बना के, एक छोटा गांव बना के ये लोग जो है वो रह रहे थे। यहाँ तकरीबन 50 से 60 परिवार बताया जा रहा है कि यहाँ पे रहते थे और कुछ इसी तरीके से किसी के पास ट्रैक्टर आपको दिखाई देगा, किसी के पास मोटरसाइकिल, किसी के पास रिक्शा, और यही तरीके से इन्हीं पूरे इलाके में, ये अलापुर का जो पूरा इलाका है यहीं पे ये सारे लोग जो हैं वो रहते हैं। बताया जा रहा है कि ये आसपास के इलाके में जो कूड़ा बिनने का काम होता है ये वो करते थे। कबाड़ी जो आते हैं वो कबाड़ी खरीदने का काम करते थे, बेचने का काम करते थे। होटल से जो कूड़ा कचरा निकलता था उसको वो चुनने का काम करते थे और उसके बाद अपने परिवार के साथ यहीं रहते थे। अब देखिए कितनी दिक्कत की बात है कि जो छोटे बच्चे जो कि आज से 8 साल 10 साल पहले यहाँ पे पहुंचे थे, अब वो बड़े हो चुके हैं, 20 साल के हो चुके हैं, महिलाएं 20 साल की हो चुकी हैं, लड़कियां, और उनकी अब शादी भी भारत में हो गई है, यानी कि अब वो भी जो है वो शादीशुदा हैं, उनके भी बच्चे हो चुके हैं, यानी कि तीसरी पीढ़ी समझिए कि रोहिंग्यों की यहाँ पे अवैध रूप से भारत में रहने को मजबूर हैं। लेकिन जिस तरीके से इस पूरे इलाके को इन लोगों ने अपना आशियाना बना लिया है, घर बना लिया है, ये कहीं ना कहीं सवाल खड़े करता है कि आखिर किस तरीके से भारत में सेंध लगा के अंदर घुसते हैं और उसके बाद पूरे के एक गांव के तरह से ये लोग बसा के रहना शुरू कर देते हैं अवैध रूप से। किसी के पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, सारे के सारे जो हैं वो विदेशी हैं, rohingya हैं। लेकिन अब पुलिस ने इन पूरे मामले पे कार्रवाई की है और कार्रवाई करने के बाद 40 लोगों को गिरफ्तार किया है। देखना यह होगा कि अब इनके साथ क्या होता है, इनका भविष्य क्या होता है, डिटेंशन सेंटर में जाएंगे या फिर सरकार जो है वो इनके ऊपर रहम करते हुए इनके लिए कुछ सुविधा जो है वो मुहैया कराएगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन इसी तरीके से देखिए कूड़ा बिन बिन के ये लोग जो है वो बोरे का देखिए यहाँ पे आपको नजर आएगा किस तरीके से बोरे का एक पहाड़ यहाँ पे इन लोगों ने बना के रखा हुआ है। इसके अलावा और भी इलाके अगर हम दिखाएं, देखिए इस तरीके से जो है वो बॉटल चुनने का काम करते हैं, कूड़ा चुनने का काम करते हैं और उसके बाद जो कबाड़ी जो घरों से निकलता है उसको भी ये लोग यहाँ पे कलेक्ट करते हैं और कुछ इसी तरीके से ये लोग कलेक्ट करने के बाद रखते हैं। ये पूरा इलाका है, देखिए यहाँ पे इसी तरीके से ये डिस्कवर बाइक के ऊपर एक ठेला बनाया गया है और इसी में ये लोग लाद लाद के जो सारा सामान है उसको ले आते हैं, कबाड़ी चुनते हैं, कूड़ा चुनते हैं और इसी से इसको बेचकर जो अपना पूरा काम है वो करते हैं। किस तरीके से जो बिजली चोरी है वो भी यहाँ पे किया जाता था, बाकायदा जो तार है उसको लगाया गया था और सामने पोल से कटिंग करके यहाँ से आप देखिए कि तारों को बांस के सहारे अपने अपने घरों में पहुंचाया गया था। घर अभी बंद है क्योंकि सभी गिरफ्तार हैं और अभी बाकी जो कुछ लोग हैं वो रोड पे हैं, वो अंदर जाने को तैयार नहीं है। लेकिन जिस तरीके से घरों में आपको बिजली के तार जाते हुए दिखाई देंगे, ये आपको देख के समझ में आएगा कि कैसे बिजली की चोरी भी यहाँ पे की जाती थी और इन्हीं बिजली के सहारे जो बाथरूम है इनके, जो घर है इनके, उसमें रोशनी आती थी। और ये आज से नहीं, समझिए कि तकरीबन सत्रह अठारह सालों से ये इसी तरीके से चोरी के बिजली का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है इस मामले में। लेकिन अगर आप यहाँ आएंगे और देखेंगे तस्वीरों में कि किस तरीके से जो पूरा तार है वो घरों के अंदर जा रहा है और यहाँ पे कोई पक्का मीटर नहीं है, पक्का कनेक्शन नहीं है। सामने से जो बिजली के पोल जा रहे हैं उन्हीं पोल्स के लगे हुए तार के जरिए ये जो बिजली है उसकी चोरी की जाती है। सरकार ने अब इसके ऊपर कार्रवाई की है, चालीस लोग जो हैं वो गिरफ्तार हैं। UP ATS लगातार पूछताछ की जा रही है क्योंकि rohingya एक बड़ा खतरा भी बन सकते हैं देश के लिए, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए एक बड़ा मामला है ये और इसके ऊपर जांच भी काफी ज्यादा जरूरी है। यही कारण है कि अब इसके ऊपर जांच चल रही है। देखना ये होगा कि आखिर अब इनके भविष्य का क्या होता है। रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से अवैध रूप से ये भारत में आए थे, जो गिरफ्तारी हुई है, अब इस गिरफ्तारी के बाद इनके परिवार वालों का क्या होगा, छोटे बच्चों का क्या होगा और जो लोग यहाँ पे अभी रह रहे हैं उनका क्या होगा, ये देखने वाली बात होगी। सरकार का और जो अगला स्टेप होगा वो क्या इनके पक्ष में होगा या फिर इनको जो है वापस करने की जो तैयारी है वो शुरू की जाएगी।